प्रशोपीडा होने पर नीजी अस्पताल में भर्ती कराए गई महला सिपाही की हुई मौत कानपूर में तैनाद गर्वती महला सिपाही को शनिवार साम को शुरू हुआ प्रशोपीडा जिसके बाद परिश्णों ने अवास विकास तिरहा परस्थित माया होस्पिटल में महला सिपाही को कराए भर्ती मौत का सिपाही के जेट का आरोप भर्ती कराने के दौरान अस्पताल में नहीं था कोई डॉक्टर नर्स नहीं लगाया इंजेक्शन, इंजेक्शन लगाते ही महला सेपाही को शुरू हुआ तर्थ बिगरने लगी हालात, देर रात आए डॉक्टर ने हाट अटेक से महला सेपाही की मौत होना बता करके परिशनों को मृतिका का 100 सौब दिया जेनवे रोड स्थित घर पहुँश करके परिशने मामले की पहुँच सूशना फतेगड को तवाली पुलिस को रेडी रवीवार दोपहर पुलिस ने मृतिका महला सेपाही के 100 का पंचनामा भर करके पोस्ट वाटम के लिए भेजा मृतिक महला सेपाही सकी यादव पतनी विरेंदर शिंग कानपूर इवं एंटी डिमो स्टेशन टीम में तना थी फतेगड को तवाली छेतर के मुहला तन खड़िया बन खड़िया भरखा महू रेलवे क्रॉसिंग के पास का मामला कि कहा पोस्टेट कानपूर क्या हुगा उसके बाद वहां माया उस्पीट हम लेके गए सब को सही था बाद में जब अध्मिट किया बोला वह हुआ कि अठेक आगया जब आप अध्मिट करने गए तो वहां डाक्टर कौन मौजूद था तब डाक्टर वह जो उनके नर्स नहीं थे दाक्टर समय नहीं थे उसकी बाद आए फिर वह लगाया अपको इंजक्शन लगाया बोला यह तरद हुआ हमें तो जैकि उन्होंने समझाया जाकि वह तरद होते हैं जब इंजक्शन किसे लगाया था नर्स का नाम पता है नाम नहीं तो अभी पढ़ गया आई- आई-इंजक्शन लगाने बाद मरीज को तीन गंटे बाद आपको दे दिया क्या क्या कहकर मरीज दिया था था तो आपको यह आटेक बढ़ गया आपका कि अगरें पाईसे वेज़ें कितना ही लिए तो पाईसे जो फिर्ट रख सब्सक्राइब